हेलो दोस्तों सोगता आप सभी लोगों का Gamer King मोर आज की इस वीडियो में आप बात करने वाले हैं GTS NNDS ENB Graphics Mod के बारे में तो इस Mod में आप लोगों को बहुती Ultra Realistic Graphics मिल जाएगा तो मैं आप लोगों को एंड में इसका gameplay दिखाऊंगा तो अगर आपको ये Mod अपने Android वाज में डाउनलोड करके प्ले करना है तो आप लोगों को पताऊंगा इसको कैसे डाउनलोड और कैसे इंस्टॉल करना है और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करिए और अगर आप मेरे शैनल पे नए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे क्यों कि मैं ऐसे Gaming's Related वीडियो डे लिलाता रहता हूँ तो वीडियो च्टाट करते हैं तो सबसे पहले आप अपना कोई भी ब्राउजर ओपेंड करिए और माय डिस्क्रिप्शन में आपको अपने वेबसेट का लिंक दूँगा आपको स्कोपेंड करना तो आप कुछी सारा के पेच पर आ जाएंगे उसके बाद यहाँ से निच आईए आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा जेटीयस एंड इनडियस, एनबी, ग्राफिक्स और अंड्रोड और उसके निचे आपको यहाँ पर रीडम और कॉप्सिन मिलेगा यहाँ पर क्लिक कीज़े उसके बाद आपको यहाँ पर गेम का स्क्रीन सर्स मिल जाएगा अपने गेम को डाउनलोड किया था तो आपको कुछ इस तरह का 7Z फाइल और APK मिल जाएगा सबसे पहले APK पे क्लिक कीजे Open और इसको ऐसे इंस्टॉल कर लिजे और इंस्टॉल कर लेने कबाद यह आप 7Z फाइल पे क्लिक कीजे एक्सेक्ट हेर और आपसे आपे पासड मांगेगा तो जो जो में आपे लिकर आपको वही लिखना है लिखने कबाद ओके पे क्लिक कीजे और एक्सेक्ट हो जाने के पाद आपको इस तरह का Comm.Drocksure Game जो जो TSA का फोल्डर मिल जाएगा इसको उपेन कीजे फाइल में जाएए और यहाँ पे TXDB और यहाँ पे आपको Cutscenes का फोल्डर मिलेगा इसको उपेन कीजे और यहाँ पे आपको अपने GPU का सबसे Rename करना है अगर आपको नहीं पत आपको GPU का है तो मैंने अपने website में बता दिया है आप वहाँ से जागे चेक कर सकते हैं तो यहाँ पे इस पे Long Press कीजे और यहाँ से Rename पे जाईए और यह जो Rename लिखा हुए इसको हटा दिजे अगर आपको यहाँ पे इंडरेनो तो आपको यहाँ से DXT कर देना है और अगर आपको माली है तो आपको यहाँ से ETC कर देना है और अगर आपको Power VR है तो आपको यहाँ से PVR कर देना है तो मेरा माली है तो मैं ऐसे ETC कर देता हूँ ऐसे ही आपको जहाँ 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 पर रिनेम दिखे आप सभी को वहाँ से रिनेम कर दीजेगा तो मैं जल्दी जल्दी सभी को रिनेम कर देता हूँ और रिनेम कर देने के बाद यहाँ से बैक चले जाएए और यहां से com.rockscher game जो gtsa का folder को यहां से cut कीजे फिर से back आईए android के folder में जाईए और यहां पर data और इसमें के paste कर दीजे तो मैंने पहले से paste कर दिया है उसके बद आप अपना game को open कीजे और यहां पर game को open करने का बद offline पे क्लिक करिए और यहां से start game पे जाईए और यहां से new game को select कर लिजे तो आप लोग आप देख सकते है game start हो रहा है तो यहां पर आप लोग देख सकते है game start हो चुका है तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज इस वीडियो को like करिए और अपने दोस्तों के साथ share करिए अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया तो please subscribe कर लिजे तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तो थैंक्यू कर दोस्तों के साथ I need to kick the habit that my mind is breathing in Break out, I've got to see Spent all my life holding all of it closely I played it in a sense, a feel of discontent I'm finally facing it all, fearless Fear, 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 fear और नहीं और ही और वे करेंए और उब मुऊंधिंग और और रचे रुट झाजव और आचर आपनद्ट कराँ इस स्टा था-चरिजर ए्ट बो जिए रशावारा इस ज्बूरर तर जो अए दाल प्रज़ वाज कि और चार बंग, पर अवर दाले दे कर दोट्स कि अरोब टे Oh, break out, I've got to see Spent all my life holding all of it closely I played it in a sense, a feel of discontent I'm finally facing it all, fearless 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 झाल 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 झाल